Hello friends, welcome back to my channel SVN EduZone. दोस्तों आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं आंतरिक सज्जा के कला के तत्व एवं सिद्धांत के Practice Set को। ये Practice Set नंबर हमारा जो है 14 चल रहा था और 14 का पार्ट 1 जो था वो हमने डिस्कस कर लिया था। Practice Set 14 का ही पार्ट 2 जो है आज हम डिस्कस करेंगे। पार्ट 1 में हमने जो है नियर अबाउट 30 क्वेश्चनों को डिस्कस किया था और इस वाले पार्ट में भी हम लग आपके जो है नियर अबाउट 30 क्वेश्चनों को डिस्कस करेंगे। यानी कि मैं अभी आपसे ये कह सकती हूँ कि 25 प्लस क्वेश्चनों को आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं हम लोग और आप साथ में इसका आंसरिंग करते चलेंगे। जो हम डिस्कशन करने जा रहे हैं आज इस वीडियो में, इन सभी क्वेश्चनों के बारे में पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि ये क्वेश्चन जो है इसका जो थ्योरेटिकल पार्ट था वो हम जो है पहले ही भी पढ़ चुके हैं। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वहां पर कला के तत्व और सिद्धांत की वीडियो को देख सकते हैं, ताकि आपको इसके आंसर को करने में और ज़्यादा आसानी हो। फिलहाल अभी जो है हम इस क्वेश्चन के आंसर्स को जो डिस्कस करते चलेंगे और साथ में जहाँ जहाँ पर आपके कला के तत्व सिद्धांत और उनसे रिलेटेड कुछ तत्व हैं वो भी हम यहाँ पर आपको बताते हुए चलेंगे। देखते हैं आज का जो हमारा पहला प्रश्न है। देखिए जो पहला प्रश्न है ये हमने वीडियो के फर्स्ट पार्ट में डिस्कस कर लिया था, फिर भी हम इसको यहाँ पर जो है आ, क्योंकि प्रिंट हो गया है, टाइपिंग हुई है, तो हम इसको फिर से यहाँ पर देख लेते हैं। और ये आपका जो है होम, HOME MANAGEMET का पार्ट का क्वेश्चन नहीं है, लेकिन उस वाले वीडियो में भी हमने डिस्कस कर लिया था क्योंकि प्रिंट था, तो यहाँ पर भी हम इसको जो है फटाफट इसका आंसर इसे देखते हैं और अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। पहला जो क्वेश्चन आज का हमारा है वो रिपीटेड क्वेश्चन है। मानव जीवन में नवजात को कितने भागों में बांटा गया है? 2 भागों में, 3 भागों में, 4 भागों में, 5 भागों में। तो इसे जो बांटा गया है वो कितने भागों में बांटा गया था? आपके 2 भागों में बांटा गया था। इसके बारे में हमने पार्ट 1 में डिस्कस कर रखा। अगला क्वेश्चन जो हमारा इस वीडियो से रिलेटेड है उसको हम देखते हैं। देखिए कला के तत्व और सिद्धांत के बारे में पढ़ने जा रहे हैं तो ज़्यादातर क्वेश्चन जो हैं आपके सारे उसी के बेस पे हैं और सभी क्वेश्चन आपके जो है पेपर में आने, यानी कि प्रीवियस ईयर के जो पेपर है आपके, वो चाहे आपका TGT का हो, PGT का हो, डीएलएड का रहा हो या फिर आपके जो है असिस्टेंट प्रोफेसर का रहा है, इसमें मैंने सभी तरह के क्वेश्चनों को आपके जो लिया है, जो क्वेश्चन आपके प्रीवियस पेपर में आ चुके हैं। और प्रीवियस के पेपर जो है हमको इसलिए भी करना चाहिए क्योंकि प्रीवियस जो पेपर के क्वेश्चन होते हैं कई बार हूबहू उठा के जो है आपके नेक्स्ट पेपर में ऐसे ही पूछ लिए जाते हैं और कई भी कई बार उसके स्वरूप को सिर्फ चेंज करके क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है। तो इसलिए जो है इन क्वेश्चनों को मैं आपसे बराबर डिस्कस करते हुए चलती हूँ। तो देखिए सेकंड क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछा गया है, कौन से समूह में सभी कला के तत्व हैं? रेखा है, पोत है, अनुपात है। रे दूसरा ऑप्शन में हमारा दे रखा रेखा, आकार या फिर रंग, नमूना, प्रकाश, लय, या फिर डी ऑप्शन दो दिया गया वो दिया गया है आपका रंग, पोत, संतुलन। तो देखिए यहाँ पर पूछा गया आपका कला का, कला के तत्व पूछा गया। अच्छा, कला के तत्व की अगर हम बात करें तो कला के तत्व आपको मालूम होने चाहिए कि क्या कितने होते हैं। कला के तत्व के जो हैं अगर हम बात करते हैं तो ये आपके सात होते हैं। कला के कितने तत्व होते हैं? सात होते हैं। और कौन कौन से होते हैं वो भी हम जान लेते हैं ताकि आपको आंसर करने में आसानी हो। यहाँ पर अगर आप इसके बारे में और डिटेल में जानना चाहते हैं तो आपको हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ पर जो है इसका डिटेलिंग वीडियो को देखना होगा। फिलहाल अभी हम यहाँ पर सिर्फ उनके नाम के बारे में जान लेते हैं क्या कौन कौन से आपके कला के तत्व हैं। तो आपका पहला जो तत्व है वो आपका रेखा है, दूसरा आपका है स्वरूप जिसे हम फॉर्म कहते हैं, दूस-, तीसरा आपका है टेक्सचर यानी कि स्पर्श या पोत जिसे हम कहते हैं, फोर्थ आपका है वो है आपका कलर, फिर आपका आता है नमूना, फिर आपका आता है नमूने को हम पैटर्न या डिज़ाइन भी कहते हैं, फिर आपका आता है प्रकाश जिसे हम लाइट कहते हैं, स्थान यानी कि स्पेस। ये सात तत्व जो हैं आपके हैं। तो अब इन तत्वों को जो मैंने सात आपको बताया इनमें से देख लीजिए जिस वाले ऑप्शन में होंगे वही आपका सही होगा। या तो आपको के तत्व पता होने चाहिए या फिर आपको, हालांकि दोनों पता होना चाहिए क्योंकि जो है क्वेश्चन का स्वरूप कोई भी कुछ भी हो सकता है, लेकिन अगर आपको इनमें से एक भी पता है तो आप इनमें से वो ऑप्शन हटा सकते हैं जिसका आपको आंसर पता है। जैसे कि अगर आपको सिद्धांत पता तो आप समझ सकते हैं कि अनुपात आपका इसमें नहीं आता तो ये कट हो सकेगा। तो यहाँ पर जो है हमने देखा है कि रेखा भी है आपका, ठीक है, इसमें आपका रेखा है, आकार और रंग। अगर हम आकार और रंग की बात करते हैं तो ये तीनों तीनों ही क्या हैं आपके कला के तत्व हैं, तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, देखिए जैसे यहाँ लय हो गया तो लय है इसलिए ये ऑप्शन रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि लय जो है क्या आपका सिद्धांत है, ना कि इसी तरह अनुपात है, अनुपात भी आपका क्या है सिद्धांत में आता है, ये भी नहीं होगा। और यहाँ पर आप सॉरी यहाँ अनुपात है और यहाँ पर संतुलन, तो ये तीनों ऑप्शन आपके कट जाते हैं और बी ऑप्शन आपका सही हो जाता है। तो अगर आपको सिद्धांत पता तब भी आप इसका आंसरिंग कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थर्ड, उसमें पूछा गया है आपसे कला का सिद्धांत जो एकता का आभास उत्पन्न करता है। अब यहाँ पर आपको बताना है कि एकता का आभास जो है कला का कौन सा सिद्धांत उत्पन्न करता है, अनुपात करता है, बल करता है, एक रूपता कर, करती है या फिर संतुलन करता है। तो जो आपका एक रूपता का आभास है वो आपका उत्पन्न करता है, कौन करता है, एक रूपता करती है। तो एक रूपता इसका जो है सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर हमारा है, किसी वस्त्र की सुंदरता रंग और डिज़ाइन जो बार बार दोहराई जाती है कह, कहते हैं, इन्फेंसिस कहते हैं, हारमोनी कहते हैं, रिदम कहते हैं या फिर लाइन कहते हैं। तो देखिए जो भी चीज़ आपकी, चाहे उसकी सुंदरता हो आपके डिज़ाइन में या रंग हो या फिर आप उस डिज़ाइन को बार बार दोहरा रहे हैं, तो अगर ये सारी चीज़ें जिस चीज़ का दोहराव बार बार होता है उसे हम क्या कहते हैं, रिदम कहते हैं, यानी कि लय कहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number C is a correct answer. अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव है। फल देखिए अब यहाँ पर क्या पूछा गया, यहाँ सीधे आपसे पूछ लिया गया कला के तत्व होते हैं। ऑप्शन दिए गए हैं आपको थ्री सेवन एट नाइन और अभी हमने ऊपर डिस्कस किया था कितने होते हैं हमारे, ये होते हैं आपके सेवन होते हैं। कौन कौन से होते हैं आपको पता है, आपका रेखा है, रेखा है, स्वरूप है, पोत है, रंग है, नमूना है, प्रकाश है, स्थान है, ये सात आपके हैं। तो सात यहाँ क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कला के तत्व निम्न है। आपको यहाँ पर अब देखिए, यहाँ पर जो है वहाँ पर भी यही पूछा गया था कला के तत्व, लेकिन वहाँ ऑप्शन जो है कुछ और थे, यहाँ पर ऑप्शन आपके कुछ और हैं। तो यहाँ पर भी ऑप्शन को हम देख लेते हैं क्या है। पहला आपका रेखा है, नमूना है, आकार है और सतह है। दूसरे ऑप्शन में आपको दे रखा है नमूना, आकार, सतह, रंग। तीसरे ऑप्शन में आपको दिया गया रेखा, रंग, सतह, आकार। और चौथे वाले में आपसे पूछ ऑप्शन में दिया गया आपको नमूना, आकार, रंग और रेखा। अब आपको यहाँ पर बताना है इनमें से जो है कौन सा कला का तत्व है। तो देखिए नमूना, अगर हम सेकंड ऑप्शन देखते हैं तो नमूना आपका, आकार, सतह और रंग, ये क्या है आपके सभी क्या हैं, ये सब कला के तत्व। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर आपका सेवन है, नमूने के सिद्धांत हैं फोर थ्री टू फाइव। अब नमूने के कितने सिद्धांत होते हैं ये आपको बताना है। यानी कि यहाँ पर नमूना की बात अगर हम करते हैं तो नमूना आपका क्या है, डिज़ाइन है, यानी कि कला है। कला के सिद्धांत यहाँ पूछे गए हैं डायरेक्ट आपसे। तो कला के सिद्धांत की अगर हम बात करें, देखिए कल, कला जो है अगर आप डिज़ाइन देता है, नमूना देता है, तो आप क्या कहते हैं सिद्धांत का सबका आंसर आपका क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। ये कितने होते हैं, फाइव होते हैं। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा इसका सही आंसर। ये फाइव कौन कौन से होते हैं, देखिए एक तो आपका अनुपात है, दूसरा आपका संतुलन है, तीसरा आपका लय है, चौथा आपका दबाव है और पांचवा आपका एक रूपता या फिर अनुरूपता जिसे हम कहते हैं ये है। तो यानी कि पांच ये क्या है आपके कला के सिद्धांत है। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका option number D is a correct answer. Question number eight है, ये क्वेश्चन भी आपका HOME MANAGEMENT से नहीं है, ये आपका जो है ह्यूमन आपका फिजियोलॉजी से है, लेकिन क्वेश्चन आया तो फटाफट इसको भी देख लेते हैं, क्योंकि क्वेश्चन अगर हम जितने भी अटेंड करेंगे हमारे लिए ही वो क्या है बेनिफिशियल है, तो हम इसको देख लेते हैं इस क्वेश्चन को भी। ये सारी चीज़ें हमने पढ़ भी रखी हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट में क्या है, डिबिया प्रमुख हड्डी है, छाती की, सिर की, पैर की और हाथ की। तो ये कहाँ की है, जो डिबिया होती है उसको हम पैर की प्रमुख हड्डी मानते हैं, जो कि हमारे पैर में पाई जाती है। जो ऊपर का हमारा पैर का हिस्सा होता है वहाँ पर आपकी एक लंबी अस्थि अस्थि होती है जिसे हम फीमर कहते हैं, और निचले भाग में हमारी दो अस्थियाँ होती हैं लंबी, तो उसे उनमें से एक जो आपकी अस्थि होती है वो डिबिया कहलाती है, दूसरी आपकी क्या है फिबुला कहलाती है। तो उनमें से जो है यहाँ डिबिया पूछा गया है आपकी कहाँ की हड्डी है, तो ये आपकी पैर की हड्डी है। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, संतुलन से परिधान में आता है विश्रामदायक भाव, तंगी भाव, दिखावा या कुछ भी नहीं। तो संतुलन से जो परिधान होते हैं उसमें क्या आता है, एक विश्रामदायक भाव उत्पन्न होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, क्या हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन हमारा है, कला के मूलभूत सिद्धांत हैं अनुपात एवं अनुरूपता, लय तथा संतुलन, संबल तथा व्यक्तित्व, उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, इसका सही आंसर हो जाएगा आपका, क्योंकि सिद्धांत पूछा गया तो सिद्धांत में आपका आ जाएगा लय तथा संतुलन। ये अभी हमने बात की थी कला के कितने सिद्धांत है, पांच सिद्धांत है, जिसमें आपका लय और संतुलन था। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका correct answer. Question number eleven है, समानुपाती प्रभाव के नियामक हैं। नियामक की बात की गई है यहाँ पर, तो ऑप्शन देख लेते हैं नियामक क्या क्या है। केवल रेखा का प्रभाव, केवल दूरी का प्रभाव, रेखा दूरी तथा माप का प्रभाव, कोई भी नहीं। देखिए समानुपाती अगर प्रभाव की हम बात करें तो जो इसके समानुपाती प्रभाव की बात करते हैं तो इसमें जो इसका परिणाम उत्पन्न होता है वो किससे होता था कि आपके रेखा दूरी तथा विभिन्न मापों का प्रयोग किया जाने पर ही जो है प्रभाव उत्पन्न होता है। तो इसका सही आंसर आपका किस ऑप्शन में मिल रहा है, ये मिल रहा है हमें जो है ऑप्शन नंबर सी में, रेखा दूरी तथा माप का प्रभाव जो है ये इसका नियामक कहलाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number C. Question number twelve हमारा है, सजावटी नमूने में रचनात्मक नमूनों के किस भाग को सुंदर बनाया जाता है। ऑप्शन है हमारे निचले भाग को, भीतरी भाग को, ऊपरी भाग को, किसी भी भाग को। देखो सजावटी नमूने जो होते हैं, नमूनों में रचनात्मक नमूने जो होते हैं, नमूनों के अगर हम बात करें किस भाग को सुंदर बनाया जाता है तो उसके ऊपरी भाग को जो है सुंदर बनाया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number C. Question number thirteen है हमारा, पर्दा हमेशा लगाना चाहिए, मोटा तथा पूरे दरवाजे एवं खिड़कियों पर, पतला एवं आधे दरवाजे एवं खिड़कियों पर, पतला एवं पूरे दरवाजे एवं खिड़कियों पर, किसी भी तरह तरह से। तो देखिए जो पर्दे होते हैं वो हमेशा हमें मोटा तथा पूरे दरवाजे और खिड़कियों को कवर करने वाले ही पर्दे लगाने चाहिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है हमारा, कमरे की सजावट में औपचारिक संतुलन कौन सा है? केंद्र के दोनों ओर एक बराबर की वस्तुएं, केंद्र से ऊपर नीचे अलग अलग रंग, इनमें से कोई नहीं। तो अगर हम इसके सही आंसर की बात करें तो देखिए कमरे के जो सजावट है उसमें अगर हम औपचारिक संतुलन लाना चाहते हैं तो हमारा जो ऑप्शन है वो उसके अकॉर्डिंग जा रहा है कि इसके एक के साथ जा रहा है। एक में क्या दे रखा है आपके केंद्र के दोनों ओर एक बराबर की वस्तुएं। तो अगर केंद्र के दोनों ओर एक बराबर वस्तुएं रखी जाती हैं तो वो औपचारिक संतुलन को प्रेजेंट करती है। लेकिन अनौपचारिक क्या होता है, केंद्र के दोनों ओर एक बराबर वस्तुएँ नहीं होती हैं, तो उस तरह के संतुलन को हम क्या कहते हैं, अनौपचारिक कहते हैं। लेकिन यहाँ आपसे पूछा क्या गया है, औपचारिक संतुलन के बारे में पूछा गया, तो औपचारिक संतुलन के अकॉर्डिंग आपका क्या हो जाएगा, केंद्र के दोनों ओर एक बराबर वस्तुएं जो है रखी जाती है। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मंडला एक फर्श सजावट है यहाँ का, अब बताना है ये कहाँ का जो है आपका मंडला जो है एक फर्श की सजावट है वो कहाँ की है। ऑप्शन देख लेते हैं, तमिलनाडु की है, बंगाल की, गुजरात की, राजस्थान की। तो देखिए जो अगर हम सजावट की बात करें मंडला की, तो मंडला जो है आपका वो आपके है बंगाल, मंडला जो है आपका राजस्थान का है। राजस्थान के जो है ये मंडला एक फर्श का सजावट है जो राजस्थान में किया जाता है। और इसके अलावा अगर हम बंगाल की बात करते हैं तो बंगाल में जो है आपका वो किया जाता है अल्पना। अल्पना जो है फर्श पे की जाने जो सजावट होती है उसको हम अल्पना कहते हैं। इस तरह से गुजरात में जो है वो साथिया नाम की जो है जो है सजावट की जाती है। तो ये दो भी आप याद रखिएगा कि बंगाल में कौन सी, गुजरात में भी की है। तो और यहाँ पर लेकिन जो सही आंसर है मंडला एक फर्श सजावट है वो कहाँ की है आपके राजस्थान की। तो उसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number D is a correct answer. Question number sixteen हमारा है, एक अभिकल्प यानी डिज़ाइन या परिधान के अंदर की सभी संधियों के बीच के संबंध को कहा जाता है। लय कहा जाता है, सम, समरसता कहा जाता है, अवधारणा कहा जाता है, या फिर अनु आ, क्या कहते हैं आपका अनुपात कहा जाता है। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा, जो डिज़ाइन होती है, परिधान होते हैं, जो उनके अंदर की सभी संधियां होती हैं उसको हम अनुपात के नाम से जानते हैं। तो इसको जो है क्या कहा जाता है आपके अनुपात कहा जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D. Seventeen number question हमारा, टुकड़ों को जोड़कर जब एक वस्त्र बनाया जाता है तो उसे इस रूप में वर्गीकृत किया जाता है, रचनात्मकता के रूप में, रचनात्मक या फिर सज, संजीव या फिर सजावटी या फिर अमूर्त। देखिए टुकड़ों को जोड़कर जो एक वस्त्र बनाया जाता है उस उसमें जो वर्गीकृत किया जाता है उसे हम जो है सजावटी वस्त्र कहते हैं। तो ये एक तरह की क्या है, एक तरह की सजावट है। तो इसको इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन है, घर की सजावट से तात्पर्य है घर में फूलदान, तस्वीरें तथा खिलौने आदि का होना, घर में कीमती सजावटी सामान का होना, कमरों में उपयुक्त सामान की कलापूर्ण व्यवस्था होना, कालीन तथा पर्दे आदि का अधिक का अधिक प्रयोग। तो देखिए यहाँ पर अगर हम सजावट की बात करें तो सजावट का मतलब यही है कि वो जो है आपका एक क्या हो, आपको एक मतलब सौंदर्यता उत्पन्न करने के साथ साथ वो आपको ए, एक आंतरिक जो है क्या कहते हैं संतुष्टि भी प्रदान करे। तो यहाँ पर ये नहीं कि हम कमरों को अपने जो है गलीचों से, पर्दों से भर दें या अत्यधिक मात्रा में रख दें, तो क्या होता है एक अव्यवस्थित जैसी क्या कहते हैं स्थिति उत्पन्न हो जाती है, तो ये आपकी सजावट नहीं कहलाएगी। लेकिन अगर हम चारों ऑप्शन में सबसे सही ऑप्शन आपका देखते हैं तो वो आपका क्या है, कमरों में उपयुक्त सामान होना चाहिए, मतलब किसके अकॉर्डिंग, कलापूर्ण व्यवस्था, मतलब उसकी जो व्यवस्था हो कलापूर्ण होनी चाहिए और उपयुक्त ही सामान हो, जितनी ज़रूरत है उतना ही सामान जो है आपके कमरे में होना चाहिए। तो ये जो है घर की एक सही सजावट का तात्पर्य होगा, मतलब कहलाएगा। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है सी हो जाएगा, वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, सजावट के सिद्धांत के तत्व हैं, अनुपात है, संतुलन है, प्रभाव है, ये सभी हैं। तो देखिए सजावट के, अगर हम सजावट के सिद्धांत की बात कर रहे हैं या कला के सिद्धांत की बात करें, डिज़ाइन के सिद्धांत की बात करें, तो जो जो आपके सिद्धांत मैंने अभी स्टार्टिंग में बताया कि इसके पांच सिद्धांत हैं, उन सिद्धांतों में से देखिए यहाँ पर कौन कौन से सिद्धांत हैं, तो आपका अनुपात भी आता है, संतुलन भी आता है, प्रभाव भी आता है, तो ये सभी आ जाएंगे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, अनुरूपता को निम्न प्रकार से उत्पन्न किया जाता है, रेखा द्वारा, आकार द्वारा, बनावट द्वारा, तीनों द्वारा। तो जो अनुरूपता होती है वो कैसे इन तीनों के द्वारा उत्पन्न की जाती है, रेखा से भी, आकार से भी और बनावट से भी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number D is the correct answer. Question number twenty one है, एक अच्छी गृहिणी वही है जो एक संतुलित बजट का निर्माण करे, परिवार के सभी सदस्यों की आवश्यकताओं को महत्व दे, घर में स्वच्छता, क्रमबद्धता तथा सुंदरता का ध्यान रखे, उपयुक्त सभी। तो देखिए सारे आंसर जो आपके ऑप्शन में दे रखे हैं वो करेक्ट हैं, इसलिए हम ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएंगे कि गृहिणी कैसी होनी चाहिए, जो अच्छी गृहिणी में क्या संतुलन, संतुलित बजट बनाने, बजट का निर्माण करे वो, और परिवार के सभी सदस्यों की आवश्यकताओं को भी महत्व दे, घर में स्वच्छता, क्रमबद्धता और सुंदरता का भी ध्यान रखे। तो इसके अकॉर्डिंग आपका तीनों ऑप्शन सही होने की वजह से हम ऑप्शन नंबर डी पे जाएंगे, यानी कि उपयुक्त सभी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, अनुपात से तात्पर्य है मापों एवं क्षेत्रों का एक दूसरे से संपूर्ण रूप से संबंध या कथन है। यहाँ पर आपको जो ये लाइन दे रखी है, मापों एवं क्षेत्रों का एक दूसरे से संपूर्ण रूप से संबंध या कथन किसका है ये बताना है आपको। ऑप्शन देख लेते हैं, रट का है, टी क्रेग का है, स्टेला सुंदरराज का है या फिर विल्सर का है। तो ये जो है आपका कथन, ये कथन किसका है आपका, ये कथन है आपका स्टेला सुंदरराज का है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका है ट्वेंटी थ्री, गृह सज्जा से तात्पर्य है कम स्थान, कम खर्च और कम समय में घर को सजाना, कम स्थान अधिक खर्च। देखिए कभी भी HOME MANAGEMET अगर हम पढ़ते हैं तो HOME MANAGEMET कभी भी आपको जो है अधिक खर्च करके या फिर आपको जो है अधिक मितव्ययता की बातें नहीं की जाती। यहाँ पर आपको जो है संतुलित हर चीज़ की बात की जाती है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि पहले इस वाले ऑप्शन में हम क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं। तो देखिए अधिक खर्च की बात की तो ये ऑप्शन तो आपका करेक्ट नहीं होगा, हम इसको कट कर सकते हैं। अधिक सी, सीन, कम खर्च और अधिक समय में घर को सजाना, ये भी आपका कट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर भी अधिक समय की बात की गई है। हम अपने HOME MANAGEMET में अपने समय को मैनेज करना, अपने बजट को सही खर्च में रखना, ये सारी चीज़ें हम सीखते हैं। तो यहाँ ये सब चीज़ें आपकी नहीं हो सटीक आ रही, तो ये भी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, कट हो जाएगा। उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए अगर हम कोई नहीं को लगाने से पहले ये देख लेते हैं कि कम स्थान, कम खर्च और कम समय में घर को सजाना ही क्या है, गृह सज्जा से तात्पर्य। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए आपका जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या है हमारा, ऑप्शन नंबर ए है।
चढ़ाव व उतार का क्रम उत्पन्न कर जो है करते हैं। एकता करता है, बल करता है, लय करता है, अनुपात करता है, ये आपको बताना है। तो देखिए चढ़ाव और उतार की अगर हम बात करें तो जो है ये क्या है आपका जो है इस तरह के जो क्या कहते हैं रिदम होता है वो किस में आते हैं, उस वो रिदम यानी कि लय, लय को ही जो है हम क्या कहते हैं रिदम कहते हैं। और ये जो है किस किस चीज़ को प्रकट करता है, हमारे चढ़ाव व उतार को प्रकट करता है, इसकी क्रमबद्धता को उत्पन्न करता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number C. Twenty five question है हमारा, कला के आधारीय तत्वों में से एक है, संतुलन है, लय है, रेखा है, अनुरूपता है। तो कला के अगर आधारीय तत्वों की हम बात करते हैं तो कला के आधारीय तत्वों में आपका क्या है ये देख बताना है आपको। तो इसके आधारीय तत्वों में आपका रेखा जो रेखा जो है क्या है इसका आधारीय तत्व में आएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number C is a correct answer. Question number twenty six है, कला का सिद्धांत। अगेन वही क्वेश्चन है आपका, ये भी जो क्वेश्चन है, लेकिन अब क्वेश्चन में देखिए ऑप्शन चेंज चेंज आपको मिलेंगे, इसलिए आपको कला के सिद्धांत और कला के तत्व ये तो पूरी तरीके से आपको पता होना चाहिए कि कला के कौन कौन से सिद्धांत है और कौन कौन से तत्व हैं। देखिए ऑप्शन दे रखा है यहाँ पर रेखा, रेखा भी हमने देखा कि ये क्या है तत्व है ना कि सिद्धांत है। प्रकाश की बात करें तो ये भी आपका क्या है तत्व है ना कि सिद्धांत है। संतुलन की हम बात करते हैं तो संतुलन आपका क्या है सिद्धांत में आता है और उपयुक्त सभी तो हम आंसर पे फिर हम जा ही नहीं सकते क्योंकि यहाँ पर संतुलन दे रखा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, यह विशेष रूप से सजावट में प्रयोग किया जाता है। कढ़ाई, कैंची, कतरने, हल्का कतरन, अत्यधिक कतरन। देखिए यह जो सजा अगर हम विशेष रूप से सजावट में बात करते हैं तो विशेष रूप से जो सजावट का यूज़ किया जाता है वो हल्के कतरन का यूज़ किया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number C is a correct answer. Question number twenty six है, संतुलन, लय तथा अनुपात कहलाते हैं। कला के सिद्धांत, कला के तत्व, कला की सतह, इनमें से कोई नहीं। तो संतुलन, लय तथा अनुपात क्या है हमारा, ये हमारे जो है तत्व में नहीं आते, हमारे आते हैं सिद्धांत में। तो ये इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, परिधान के नमूनों नमूनों की रचना में रेखाओं, आकार, रंग, बनावट आदि को व्यवस्थित करने के लिए भी कला के मूलभूत सिद्धांतों का सहारा लेना चाहिए। कटाई के सिद्धांत का सहारा लेना चाहिए, ढा ढाके के सिद्धांत का सहारा लेना चाहिए, लाइन के सिद्धांत का सहारा लेना चाहिए। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, कला के मूलभूत सिद्धांतों का सहारा लेना चाहिए। ये आपका ऑप्शन क्या है इसका सही है। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा ट्वेंटी नाइन का जो है करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी है हमारा, कला के तत्व होते हैं। कला के तीन तत्व हैं, चार तत्व हैं, या फिर चार हैं या सात हैं या नौ हैं। तो कला के हमने अभी तक के जो ऊपर से हमने डिस्कशन किया उन सब में हमने जाना कि कला के कितने तत्व होते हैं, सात तत्व होते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी।
इस वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस तत्व के प्रयोग से कला के आकार, रेखाओं और रंगों को दोहराया जाता है? महत्व, फोकस बिंदु, बैलेंस या फिर पैटर्न। तो जो है यहाँ पर जो कला के आकार, रेखाओं और रंगों को दोहराने का कार्य करते हैं वो हम किस में करते हैं? संतुलन में करते हैं। तो इसका सही आंसर संतुलन का प्रयोग कला के आकार, रेखाओं और रंगों को या होता है दोहराने के लिए किया जाता है। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका, संतुलन की बात कह रहे हैं तो यानी कि बैलेंस। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली जितनी भी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you.